सिवान का स्थापना द्योस भी है 1884 को राजंदर वाव के जनम दिन आज हम लोग सिवान सिटी मंटेश्री स्कूल में पस्थित और आपको बता दे कि मेरे सामने फोटो दिख राइस से आप सबको पता हो गया है कि आज 3 दिसंबर को डॉक्टर राजंदर प्रसाद की जन्म मिलंगred पार इसे क्वान से इस्थापन और इसके से अई। शकूल में बच्चों के द्वारा रंगोली बनا яं गया है दीप जला के बाट करने के लिए हमारे साथ तमाम सिच्छक गर्ट सिटी मंटरेश्वी स्कूल के उपस्तिते इन सारे सिच्छकों से हम जानने का प्रयास करेंगे कि आखीर डॉक्टर रजन परशाद की जंदी की तिती को क्यों मनाया जा रहा है विद्यालह में सिवान की अस्थापना दिवस को क्यों मनाया जा रहा है इससे बच्चों को क्या लाब होगा इन सारे सवालों को जवाब यहां के तमाम सिच्छकों से जानने का प्रयास करेंगे सब्सक्राइब परदानाचारे सर सबसे पहले मेरे चैनल में बहुत पूस्वाइब है थैंक्यू आपके चैनल को धन्जबाद देना चाहेंगे कि आप पहुंच करके और इस से कार्जकरम को सफल बनाने में सहजोग किये आज जो कार्यकरम हो रहा है हम लोग पहले या कार्यकरम 21 नॉवंबर अनई 94 मिन विद्याले के जब स्थापना हुआ था उस समय 21 नॉवंबर था तो हम लोग मनाते थे संजोग से 6 का पढ़ जाने के कारण हम लोग इसे 3 दिसंबर को के दिन चुनाव किये ताकि 3 दिसंबर 1864 इस भी को राजंदर बाव के जनन्दिन है और संजोग से इसी दिन सिवान का स्थापना दिवस है तो हम लोग यह चुनाव किये कि आजी की दिन इस दिवस को हम लोग खुशी पुर्वक मनाएं संजोग से स्रिवान जीला के ही राजिंदर बावु थे और पर्थम राष्ट पती थे आप जानते हैं कि उनके पिता का नाम हाना महादेव सहाय और माता का नाम कमेसुरी सहाय था और उनके पत्नी थी राजबंसी देवी तो उनका जो भी कार्यकरम रहा है वह बहुतनी में घावी रहे और शुरू से अंग तक कभी भी वह सेकेंड क्लास नहीं आये पर्थम सेड़ी से पास हुए तो अगर विद्धाले में मनाया जाता है तो बचों को उसे सिख मिलेगा और वह अनई सब पचास से अनई सब बाशर तक राष्टपती पद को सुसोबित किये यह बहुत ही सांस अ बनाते हैं लेकिन आज हम लोग बाल भुझ का आउजन करकर और इससे बढ़ चरकर करके हिसा ले रहा है ताकि बचों में इसका संदेश जाए और वह उसी तरह से बने जो जैसे राजेंदर बावुस से कुछ शिख लें इसी परफेक्श में आज हम लोग भुझ का आउजन अज है कि किताबों में तो पढ़ाया जाता है कि ड़क्तर रजेंदर प्रसाइद सीवान के रहने वाले थे 13 अभर उनका जंटिता है लेकिन कहीं ने चाहिं जब इस तरीके में करेक्सराइब किया जाएगा तो बच्चे ड़क्तर रजेंदर परसाद के जीवड़ी को ज्य किताबी दुनिया बढ़ा है वालखे ल सब्सक्राइब हुग सब्णके काषगी सते हैं विद्या वे दि यह लेनल में यह किताबों में तो पढ़ा है लिए हुआ है पहले मैं आपके चैनल को धन्यवाद दू और अभिसेक कुमार सिंग जिलामु के बारत स्काउट गाइट सिवान आज राजंदर बावु की जेनती है आज और हम सभी गौरोव साली है कि हमने भी जनम लिया है जहाद इसके पथम राश्टपती जिनके कॉपी पे लिखा एक् उसका भी बारसी कोच्चो था 21 नौमबर को लेकिन छाट की होजा से उस दिन बाल भोज का होजन नहीं हो पाया और आज राजंदर बावु की जियनती के उसर पर इनों ने बाल भोज करके बच्चों को माना एक संदिश देने का काम किया है कि आभी राजंदर बावु बनी कि अगर यहां से मन्च में पर उनका मल्यापन करके बच्चों को डायरेक्ट उनकी कहानिया किताबी दुनिया और उनके जीवन मोधार है और निस्ती तो पर प्रैक्टिकली भी आपको लगता है चैसे असे अब जहता है कि तमाम बच्चे बुलां के दklah सब्सक्राइब बच्छे ज्यादा उसे प्रेरित हो और उनके जीवणी को अपने अंदर ज्यादा से ज्यादा समाहित करने का प्रयास करें बलकि इन सारे चीज़ों पर आप लोग क्या होते हैं कमेंट करके जरू बटाएगा और डॉक्टर राजेंदर परसाद के सर्में एक हम सभी सिवान वासियों को बिहार वासियों को गुमान होना चाहिए कि सिर्फ और सिर्फ एकलोते हैं से डॉक्टर राजेंदर परसाद थे जिनको यह उपादी मिली थी बलकि इन सारे चीज़ों पर आप लोग कैस होते हैं जरू बताएगा जय हिंद्